हाय माय लवलीज, आज के इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी ये ब्यूटीफुल सा soft glam festival makeup look for my cutie teenager girls. इस लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने ना बहुत कम makeup Products का यूज़ किया है और जितने भी मैंने makeup Products यूज़ करे हैं वो under 300 रुपीज़ है। वीडियो में आगे जाने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। makeup हमेशा क्लीन एंड फ्रेश फेस से स्टार्ट करना चाहिए, तो उसके लिए मैं सबसे पहले फेस वॉश करूँगी। फेस वॉश के लिए मैं यूज़ करी हूँ wow apple cider vinegar foaming face wash. इसमें किसी भी तरीके का paraben, sulphate, silicone colour added नहीं है। It is 100% chemical free, made in India. ये आपकी स्किन को डीपली क्लीन करता है, आपके ब्लैक हेड्स को भी रिमूव करता है। साथ ही साथ अगर आपकी स्किन पे एक्ने, पिंपल, ब्रेकआउट्स वगैरह हो रखे हैं उन्हें भी आने से रोकता है। It is suitable for all skin type. इस फेस वॉश में आपको बिल्ट इन ब्रश मिलता है, तो उसकी हेल्प से आपको अपना फेस वॉश करना है। जेंटली आपको सर्कुलर मोशन में मसाज करना है अपने फेस पे एंड आपकी स्किन क्लीन होती जाएगी। फेस वॉश करने के बाद आप इसके ब्रश को एक बार पानी से रिंस कर देना। इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है, हाइजीन के लिए भी बहुत ही बेटर है। फेस वॉश करने के बाद स्किन काफ़ी ज़्यादा clear, fresh, glowing and soft लगती है। नेक्स्ट स्टेप में मैं लगा रही हूँ Aloveragel. ये अगेन WOW Skin Science की तरफ से है। तो क्या होगा ना गाइस, बेसिकली Aloveragel हमारा मॉइस्चराइज़र एंड प्राइमर दोनों की तरह काम करेगा। ये हमारी स्किन को हाइड्रेट भी करेगा, प्लस ये हमारे पोर्स को थोड़ा बहुत फिल भी कर देगा। टीनेजर की स्किन ऑलरेडी फ्लोलेस होती है, स्किन पे ज़्यादा टेक्सचर नहीं होता है, तो Aloveragel as a primer बहुत अच्छे से वर्क करेगा। अब मैं लगा रही हूँ स्विस ब्यूटी का ये pearl illuminator base in the shade silver pink. मुझे ना ग्लोई makeup बहुत पसंद है। टीनेजर की भी स्किन काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग होती है। अगर आप ये लगाओगे ना तो आपका makeup और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा लेके अपने हाई पॉइंट्स पर लगाना है एंड ब्रश की हेल्प से अच्छे से उसी जगह पे ब्लेंड करना है। पूरे फेस पे मत ब्लेंड करना, खाली अपने हाई पॉइंट्स पे लगा के थोड़ा थोड़ा ब्लेंड कर लेना। ब्यूटीफुल सा शीन आ जाता है आपके makeup लुक में। हम किसी भी तरह का फाउंडेशन यूज़ नहीं करने वाले इस makeup में, तो मैं यूज़ कर रही हूँ लैक्मे की cc cream in the shade 01। इसे मैं लेके कुछ इतने अमाउंट में अपने फेस पर डॉट डॉट करके अप्लाई करूँगी। तो cc cream का कवरेज भी लाइक सही होता है, आपको एक ठीक ठाक कवरेज मिल जाता है। अगर आप फाउंडेशन पर्सन नहीं हैं तो आप cc cream लगा सकते हैं। टीनेजर के लिए cc cream एकदम सेफ रहता है, वो यूज़ कर सकते हैं। प्लस ये काफ़ी अफोर्डेबल भी है, ब्यूटीफुली ब्लेंड भी हो जाता है, बहुत फ्लोलेस लगता है। इस makeup लुक में हम किसी भी तरीके का कंसीलर भी यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हम कम से कम Products यूज़ करेंगे। तो मैं सेम cc cream को अपने अंडर आइज़ पे लगा लूँगी। आप अगर आपके बहुत ही विजिबल डार्क सर्कल्स हैं तो उससे हाइट भी हो जाएंगे। प्लस पिगमेंटेशन है जहाँ पे आपकी, तो आप उस जगह पे भी लगा सकते हैं, जहाँ पे स्पॉट है उस जगह पे लगा के ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लीजिए। नेचुरल फिनिश मिलता है, आप चाहो तो फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो, बट फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करते हैं ना तो केकी होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसलिए मैं ब्यूटी ब्लेंडर या फिर ब्रश ही प्रेफर करती हूँ। अच्छे से सब कुछ ब्लेंड करने के बाद बहुत ही फ्लोलेस लग रहा था मेरा बेस, तो मैं यहाँ पे bella voste की lipstick ले रही हूँ। ये प्रिटी पिंक शेड है, इसे लेके अपने मैं एप्पल ऑफ द चीक पे लगाऊंगी। इसे हम एज अ blush लगा रहे हैं, लिक्विड blush, क्रीम blush अगर आपके पास कोई हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, बट lipstick तो सबके पास होती है ना, तो अपनी कोई भी पिंक lipstick उठाओ, अपने चीक और थोड़ा सा नोज़ की टिप पे लगाना और अच्छे से ब्लेंड कर लेना। बहुत ही ब्यूटीफुल makeup टर्न आउट होगा आपका, काफ़ी क्यूट सा लगता है आपका makeup. उसके बाद मैं एल ए एटीन का compact ले रही थी, ये बहुत ही अफोर्डेबल है गाइस, एंड ये आपके बेस को ना स्वेट प्रूफ बना देता है, मतलब जब आपको पसीना आएगा ना तो आपका makeup इतनी जल्दी पिघलेगा नहीं और ये आपके बेस को थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा मैटिफाई भी बना देता है। कवरेज इसका इतना हाई नहीं है, बट टीनेजर के लिए बहुत ही परफेक्ट है, डेली makeup के लिए बहुत परफेक्ट है। नेक्स्ट मैं वेट एंड वाइल्ड की ये eyebrow किट यूज़ कर रही हूँ। ये आपको डिस्काउंट में तीन सौ रुपये तक की मिल जाएगी, बट इसका प्राइस I think थोड़ा सा ज़्यादा है। आप चाहो तो स्विस ब्यूटी की eyebrow पेंसिल या फिर स्विस ब्यूटी का वो two in one gel plus eyebrow आता है, वो भी यूज़ कर सकते हो। इसे मैं अपने आईब्रोज बना लूँगी। eyebrow बनाना बिल्कुल मत भूलना, eyebrow आपके makeup को अलग ही लेवल देती है। नेक्स्ट मैंने वेट एंड वाइल्ड का क्लियर mascara यूज़ किया था अपनी आईब्रोज को सेट करने के लिए। ये एज अ mascara बिल्कुल भी अच्छे से काम नहीं करता, बट आपकी आईब्रोज के लिए बहुत ही ब्यूटीफुली वर्क करता है। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आपको अपनी आईब्रोज एकदम शेप में और लॉन्ग लास्टिंग रखनी है तो आप ये यूज़ कर सकते हो। आई शेडो के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्मॉल वाला स्विस ब्यूटी का eyeshadow palette. इसमें मैं ये ब्राउन और ऑरेंजिश काइंड ऑफ शेड लेकर अपनी आई क्रीज एंड आई लिड पर ब्लेंड करूँगी with the help of a blending brush. आज हम one colour eye shadow look करेंगे, तो इसी के साथ मैं आज काम करूँगी और ब्लेंड करूँगी। आईज़ के एजेस को अच्छे से ब्लेंड करेंगे ताकि कुछ भी हार्श ना लगे। मैं compact लेके ऊपर वाली क्रीज पे लगाऊंगी ताकि ऊपर अच्छा सा एक ट्रांजिशन इफेक्ट आ सके एंड हमारा आई लुक एकदम फ्लोलेस लगे। काफ़ी ज़्यादा इजी आई makeup है, मैंने टीनेजर को ध्यान में रखते ही क्रिएट किया था। प्लस आप चाहो तो फिंगर की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो, बस कुछ भी हार्श नहीं लगना चाहिए, ब्लेंडेड लगनी चाहिए हमारी eyeshadow. कोई सा भी कलर ले लो, चाहो तो शिमरी शेड ले लो या फिर मैट शेड ले लो। फेसेस कैनेडा का kajal लेके अपनी आईज़ के ऊपर वाली वाटर लाइन में लगाऊंगी ताकि हमारी आंखें ना इससे बड़ी बड़ी लगती हैं, एक इल्यूजन क्रिएट हो जाता है एंड आंखें बहुत प्यारी लगती हैं। mascara लगा लेंगे, मैं फेसेस कैनेडा का mascara यूज़ कर रही हूँ, आप अपना कोई भी फेवरेट mascara ले सकते हो। mascara लगाने से आंखें बहुत सुंदर लगती हैं और makeup में आईज ज़्यादा अट्रैक्टिव लगनी चाहिए। मुझे लोअर लैश लाइन सुनी सुनी लग रही थी, इसलिए मैंने सेम kajal अपनी लोअर वाटर लाइन में लगाया था, थोड़ा सा मोटा, एंड mascara लगा लिया था। mascara लगाने से आईज़ में एक अलग ही जान सी आ जाती है। आई makeup को और भी ज़्यादा ग्लैमरस दिखाने के लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का lip gloss ले रही हूँ और इसे हम अपनी आई makeup में लगाएंगे। जहाँ पे हमने आई शेडो लगाई थी वहाँ पे मिडिल में लगा के और इस तरीके से फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करेंगे खाली बीच में, ठीक है। इससे हमारी आई शेडो में एक शीन आएगा एंड काफ़ी गॉर्जियस लगेगा देखने में, और वो ही एक बोरिंग आई शेडो में एक डिफरेंट ट्विस्ट भी आ जाएगा। इसे आप ज़रूर ट्राई करके देखना। उसके बाद जो हमने क्रीम blush लगाया था, यानी lipstick जो एज अ blush लगाई थी, उसे हम पाउडर blush के साथ सेट करेंगे। ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहो तो ऐसे छोड़ सकते हो, बट मुझे blush लगाना बहुत पसंद है। तो स्विस ब्यूटी का blush लिया था मैंने, baby pink कलर है एंड इसे लेके अपने चीक बोन पे अप्लाई करूँगी। highlighter के लिए मैंने Glam 21 की highlighter स्टिक अप्लाई करी थी एंड इसे भी मैं अपने हाई पॉइंट्स पे लगाऊंगी। इसके पीछे ना एक ब्रश भी दे रखा है, तो इसी की हेल्प से मैं ब्लेंड कर लूँगी। बहुत ही नेचुरल लगता है और इसकी ये शेड मुझे बहुत पसंद है। I don't know कौन सा शेड है, मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी तो आप चेक कर लेना। अब क्या बचा हमारी lipstick. तो lipstick के लिए मैंने स्विस ब्यूटी की lipstick ली थी। I don't remember the shade, but ये बहुत ही ब्यूटीफुल न्यूड शेड है। आप चाहो तो पिंक कलर में भी लगा सकते हो, न्यूड कलर में भी लगा सकते हो, जो भी आपका फेवरेट कलर हो वो आप lipstick का लगा लो। एंड हम अपने makeup को सेट कर लेंगे विद इनसाइट का makeup fixer. इससे हमारा makeup लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। Thanks for watching lovely ladies. अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। बाय।